Welcome to HM classes. HM classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम कवर करने जा रहे हैं UGC latest public notice about PhD. PhD new regulation 2022 release कर दिए गए हैं। हमने अभी तक जो रेगुलेशन देखे हैं वो 2009 का देखा हुआ है, फिर उसके बाद 2016 का देखा है, और अब जो PhD new regulation आया है वो 2022 का आया है, जिसमें PhD के नियमों में परिवर्तन कर दिया गया है। पीएचडी करना आसान भी कह सकते हो आप, क्योंकि काफ़ी इसमें इफ़ेक्टिव चेंजेस किए गए हैं। ये रेगुलेशन तो आपको नॉर्मली मिल जाता है कहीं पर भी, यूजीसी की मेन वेबसाइट पर भी। मेन फोकस ये है कि इस रेगुलेशन के नियमों को सरल भाषा में हम समझ पाएँ। चलिए हम आगे बढ़ें। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए फॉर ऑल नोटिफिकेशन। सबसे पहले आप यूजीसी की मेन वेबसाइट पर आ जाएंगे तो यूजीसी की मेन वेबसाइट पर आपको उसके नोटिस सेक्शन में ये मिल जाएगा, जो कि 15 नवंबर का आया हुआ है। University grant commission minimum standard and procedure for award of PhD degree regulation 2022। इसमें एक लेटर है और एक में पूरा राजपत्र दिया हुआ, गजट दिया हुआ है, और एक इसमें संशोधन किया था उसका भी इसमें दे दिया है। अगर इजीली आपको ये मिल जाएंगे, आप इसको पढ़ भी सकते हो, लेकिन हम इसको सरल भाषा में हम आपको बताने जा रहे हैं क्या परिवर्तन हुए हैं। ये तो अभी का है जिसमें संशोधित के इसमें नियम और इसके बिंदु बता दिए गए हैं, जिसमें आप देखेंगे इसमें कि वर्तमान और संशोधन के बाद ये रूल्स और ये परसेंटेज दिए हुए हैं। यहाँ पर अपना काम नहीं है। और जब दूसरा देखेंगे हम, ये है मेन इसमें भारत का राजपत्र जिसमें रिलीज़ कर दिया गया है। यहाँ पे रिलीज़ करने के बाद वो लागू हो जाता है। एक लेटर भी देखने को मिलेगा, 14 तारीख का है, इसमें भी बता दिया गया है UGC minimum standard and procedure for the award of PhD regulation 2022। तो चलिए हम देख लेते हैं और सरल भाषा में इसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये बहुत काफ़ी है, इसको आप पढ़ सकते हैं। जैसे मैंने बताया यूजीसी की मेन वेबसाइट पर जाकर। हम आपको डायरेक्ट इसके मेन जो इम्पोर्टेंट बातें हैं उसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो मेन आसान प्रक्रिया की बात की जा रही है कि क्या आसान प्रक्रिया हुई है, इसको आप पढ़ सकते हैं। मैं तो अपने शब्दों में आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले ये हुआ है कि जो ग्रेजुएशन 4 साल की है, उस ग्रेजुएशन को करने के बाद और उसमें जो ग्रेडिंग है वो 7.5% से ज़्यादा होनी चाहिए।
तो आप PhD में डायरेक्ट एडमिशन इसमें ले सकते हैं, यानी PhD उसके बाद ग्रेजुएशन के बाद कर सकते हैं जो चार साल की है। अगर आप ऐसा कर नहीं पाते हैं तो जो नॉर्मल रूल्स हैं पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद तो वो भी लागू हैं। दोनों चीज़ें हैं इसमें, यानी चार साल के बाद भी है और पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद भी है। वो आपके ऊपर डिपेंड है आप क्या करना चाहते हैं। फिर इसमें मिनिमम पीरियड की भी बात की गई है, जो पहले भी यही था कि तीन साल आप मिनिमम कर सकते थे, लेकिन मैक्सिमम उस समय पाँच साल हुआ करता था। लेकिन इसमें आप अगर पढ़ेंगे तो मैक्सिमम की जो चीज़ दी हुई है वो छः साल कर दी गई है, और उसके अलावा भी दो साल आप एक्सटेंड कर सकते हैं, ये भी इसमें नियम बना दिया गया है। ऐसे करके अगर आप चाहें तो आठ साल में PhD कर सकते हैं इस नियम के अनुसार। फिर अगर हम बात करें कि आपके आ, कोर्स की, तो कोर्स वही छः महीने का ही है कोर्स वर्क, इसमें कोई चेंजेस नहीं किया है। जो तीन साल है और इसी के अंदर छः महीने जुड़े हुए हैं, ऐसे करके आप तीन साल में अपनी PhD कर सकते हैं। और दूसरी बात है कि वीक्षकों की, जो कि सुपरवाइज़र होते थे इसमें चेक करने के लिए, वो तीन हुआ करते थे। एक तो उसी यूनिवर्सिटी का हुआ करता था और दो बाहर के हुआ करते थे। तो यहाँ तीन की जगह दो कर दिए गए हैं। आप इनको पढ़ेंगे तो इसमें पूरा रिव्यू दिख जाएगा आपको। और जो बाहर का है और उसके अलावा एक स्पेशल इसमें जो उस सब्जेक्ट की महारत हासिल है जिसको, तो वो उसमें वीक्षक बनेगा, इसका पर्यवेक्षक बनेगा, जो कि पहले तीन थे अब दो कर दिए गए हैं। ये भी इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें। और अगर इसमें बात करें महिलाओं के लिए एक अच्छी बात कर दी गई है कि आप PhD में तो एडमिशन कहीं और ले रहे हो तो, लेकिन आपको जो प्रॉब्लम आ रही है यहाँ आपकी वहाँ पे व्यवस्था नहीं पा हो पा रही है, तो इसमें कहा गया है कि महिलाएं अपनी PhD कहीं पर भी किसी भी स्टेट में किसी भी यूनिवर्सिटी में कर सकती हैं। महिलाओं के लिए ये भी अच्छी बात कर दी गई है। और उसके अलावा अगर हम बात करें तो जो मेन चीज़ है इसमें, हाँ एक और इसमें मेन चीज़ की गई है कि जो आपको रिसर्च पेपर लिखने होते थे इसमें मिनिमम जो 2009 में है उसमें दो रिसर्च पेपर लिखने होते थे आपको PhD फाइनल सबमिशन से पहले, एडमिशन के बाद और सबमिशन से पहले। लेकिन अब वो रिसर्च पेपर की जो अनिवार्यता है उसे समाप्त कर दी गई है।
आप रिसर्च पेपर ना भी लिखकर अपनी PhD कंप्लीट कर सकते हैं। और एक और अच्छी चीज़ इसमें और भी हुई है कि जैसे वाइवा हुआ करता था जिसमें तीन लोग बैठते थे और आपका फिज़िकल ही उस वही वाइवा हुआ करता था और फिज़िकली ये सारी चीज़ें चेक होती थी, लेकिन अब क्या कर दिया गया है, आप फिज़िकल ना करके ऑनलाइन मोड पर भी वाइवा कर सक करवा सकता है, यूनिवर्सिटी करवा सकते हैं, आप भी दे सकते हैं। आपको फिज़िकल मोड में वाइवा करवाने की ज़रूरत नहीं है, ऑनलाइन भी कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी बात है। अभी आ, कोरोना में ये करवाया गया था ऑनलाइन और इसको अब परमानेंटली चेंज कर दिया गया है, ऑनलाइन करवा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये है कि जो लोग भी PhD कर रहे हैं ऑनलाइन मोड पर, या जो इतनी बड़ी संस्थाएं हैं ना, जो आ, सात छः से आठ लाख रुपए आप देखेंगे ऑनलाइन आपको PhD का मोड दिख जाएगा या डिस्टेंस मोड दिख जाएगा PhD में, तो उसे अनवैलिड घोषित कर दिया गया है। अगर आप इस तरीके की कोई PhD कर रहे हैं तो उसे तुरंत बंद कर दीजिए, उस PhD की इंडिया में कोई वैल्यू नहीं है। इसके लिए यूजीसी ने अलग से आ, लेटर भी रिलीज़ किया था कि जो भी ऑनलाइन और डिस्टेंस मोड पर PhD कर रहे हैं उनकी कोई वैल्यू नहीं है। तो ये हाँ आपको सतर्क रहना है PhD करने से पहले। आ, ऐसे है कि एक चीज़ इसमें और आई है कि आप काम करते हुए ही पार्ट टाइम PhD कर सकते हो। एक रेगुलर डिग्री रेगुलर है और एक पार्ट टाइम है, तो पार्ट टाइम आप कर सकते हो इंडियन की किसी यूनिवर्सिटी में, वो वैलिड है, लेकिन ऑनलाइन मोड पर PhD वैलिड नहीं है। यहाँ पर हमें ये ध्यान रखना है। और उसके अलावा अगर हम देखें तो एमफिल को तत्काल ही ऑर्डर दे दिया गया यूनिवर्सिटीज़ को कि एमफिल तत्काल बंद कर दिया जाए। देखिए आप उच्चतर शिक्षण संस्थान एमफिल मास्टर ऑफ फिलोसफी उपाधि प्रदान नहीं करेंगे, साफ इसमें दे दिया है। इसमें दिया है कि देखो आप पहले ग्यारह ग्यारह जुलाई दो हज़ार नौ था, फिर सोलह है, अब सोलह के बाद ये दो हज़ार बाईस कर दिया गया है। ये पूरे इसमें संशोधन कर दिए गए हैं जो हमने बात की। इसके अलावा भी आपको इसमें कंफ्यूजन हो किसी चीज़ में तो आप कमेंट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी चीज़ें की है इसमें PhD NEW REGULATION में। जैसे ही इससे रिलेटेड कोई नया अपडेट आता है हम आपको अपडेट कर देंगे। एक बार हम फिर से इसको रिव्यू कर लेते हैं, अगर कोई पॉइंट अगर रह गई है तो उसे कंप्लीट कर दें।
इसमें पी जो पर्यवेक्षक हैं जो उससे रिलेटेड भी बात की गई है, उनकी एलिजिबिलिटी की भी बात है इसमें। प्रवेश की प्रक्रिया वही रहेगी, आपके यहाँ तो डायरेक्ट करवा दो, शोध कर मतलब रिसर्च एलिजिबिलिटी टेस्ट ले लो, या तो यूजीसी के हिसाब से जो एग्जाम्प्टेड कैंडिडेट है उसमें रेशियो डिवाइड कर दिया गया है। और कुछ रूल्स यूनिवर्सिटी भी अपने हिसाब से डिसाइड करती है इन रेगुलेशन के हिसाब से। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Keep watching our channel. Thank you for watching our channel.